मैं मीना प्रवेश चौहान आपका स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube channel Kavita Sangrah में। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे हमारे घरों में दिखाई देने वाली चींटियाँ हमें क्या संकेत देती हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। चींटियों को हिंदू धर्म के प्राचीन पुराणों में बहुत ही अधिक महत्व दिया गया है। चींटियाँ 30 वर्ष तक जीवित रह सकती हैं। चींटियों का संबंध एक तरफ भगवान विष्णु से है तो दूसरी तरफ काली चींटियों का संबंध शनिदेव से है। चींटियां मां लक्ष्मी को अत्यंत प्रिय होती है। शास्त्रों के अनुसार अगर घर में चींटियां निकलती हैं तो ये आपके जीवन में आने वाली किसी शुभ व अशुभ घटना का संकेत देती है, जिसे हमें कभी भी नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। लाल तथा काली चींटियों का घर पर निकलना अलग-अलग संकेत देता है। यदि काली चींटियां आपके घर में एक गोल घेरा बनाकर घूम रही हैं तो समझ लेना चाहिए कि आपके घर में मां लक्ष्मी का आगमन हो चुका है। आपको कहीं से बहुत अधिक धन की प्राप्ति हो सकती है। ये आपके लिए एक शुभ संकेत दिखाता है। चींटियां अपने आसपास के वातावरण में मौजूद हर प्रकार की ऊर्जा को महसूस कर सकती हैं। चींटियों का घर में निकलना एक महत्वपूर्ण संकेत होता है होने वाली घटना का। वास्तुशास्त्र में भी चींटियों को विशेष महत्व दिया गया है। हमें चींटियों को कभी भी नुकसान नहीं पहुंचाना चाहिए। अब हम जानेंगे चींटियों से जुड़े महत्वपूर्ण संकेत। काली चींटियां और लाल रंग की चींटियां अलग-अलग संकेत दर्शाती हैं। हमारे घर में चींटियां किस दिशा से आ रही हैं, ये भी एक महत्वपूर्ण संकेत होता है, जिसे हम हमेशा नज़रअंदाज कर देते हैं। चींटियां हमारे घर में किचन से निकल रही हैं या कमरों से निकल रही हैं या फिर आंगन में दिखाई देती हैं, इनका भी अलग-अलग संकेत होता है। चींटियां भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी को बहुत ही प्रिय होती हैं, इसीलिए कभी भी चींटियों को नुकसान नहीं पहुंचाना चाहिए। कुछ लोग होते हैं जो चींटियों को अपने पैर के नीचे रौंद देते हैं, ये बिल्कुल गलत है। यदि आपको अपने घर में काली चींटियां काले घेरा बनाकर घूमती दिखाई दें तो समझ लीजिए आपके घर में मां लक्ष्मी का आगमन हो चुका है और आपको कहीं से बहुत अधिक धन की प्राप्ति हो सकती है। काली चींटियों को खाना खिलाना बहुत ही शुभ माना जाता है। यदि आपके घर में सोने की चीज़ों के पास से काली चींटियां निकलती दिखाई दे तो यह धन प्राप्ति का संकेत है। यदि आपके घर में छत में चींटियां निकलती दिखाई दे तो आपको धन संपत्ति और भौतिक वस्तुओं की प्राप्ति होगी। घर में यदि चींटियां ऊपर की तरफ जा रही हो तो आपको विकास और प्रगति प्राप्त होगी। यदि चींटियां नीचे की तरफ आ रही हो तो आपको नुकसान का सामना करना पड़ सकता है। चींटियों का घर में उत्तर दिशा की तरफ से आना शुभ माना जाता है और दक्षिण दिशा से आना अशुभ माना जाता है। चींटियों का पूर्व दिशा में दिखाई देना भी अच्छा माना जाता है और पश्चिम दिशा में अगर चींटियां दिखाई दे तो आपकी यात्रा का योग बन सकता है। लाल रंग की चींटियों का घर में दिखना अशुभ माना जाता है, ये अशुभ संकेत है। इसी तरह की महत्वपूर्ण जानकारियाँ प्राप्त करने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल Kavita Sangrah को।
आशा करती हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।